तो क्या हाल चाल दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और न्यू वीडियो में। दोस्तों, आज बनाने जा रही है हमारी मम्मी मटर पनीर की सब्ज़ी। मटरों को पहले उबाल लिया अच्छे से और उसको एक अलग कटोरी में रख लिया और फिर हम पनीर के पीसेस काटेंगे। कुछ इस तरह काट लेना पनीर के पीसेस दोस्तों, कुछ इस प्रकार पनीर के पीसेस को काट लेना है। दोस्तों, हमारे पनीर के पीसेस कटने के बाद अब कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डलेगा। तेल डलने के बाद अच्छे से तेल को पूरी कढ़ाई में अच्छे से मिला लेंगे, फैला देंगे अच्छे से। फिर उसके बाद पनीर के कटे हुए पीसेस डलेंगे और कुछ इन प्रकार इन्हें अच्छे से फ्राई कर लिया जाएगा। पनीर के पीसेस फ्राई होने के बाद इनको एक अलग बर्तन में निकाल लिया जाएगा एक एक करके। उसके बाद इसमें जीरा जाएगा, लाल मिर्च जाएगी, उसके बाद कटे हुए प्याज जाएंगे इसमें। कटे हुए प्याज़ों को अच्छे से भून लेंगे, अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक हल्का रेड ना हो जाए। उसके बाद सारे मसाले जाएंगे, हल्दी मसाले सारे। उसके बाद मिक्स कर लिया जाएगा और थोड़ी देर तक ढक के छोड़ दिया जाएगा ताकि फ्लेवर आ जाए मसालों का। उसके बाद टमाटरों को काट लिया जाएगा, कुछ इस प्रकार छोटे छोटे पीसेस में टमाटर को काट लिया जाएगा। टमाटर कट चुके हैं और मसाले भी फ्राई हो चुके हैं अच्छे से। उसके बाद टमाटर ऐड किया जाएगा इसमें और अच्छे से मिक्स कर लिया जाएगा। कुछ इस प्रकार अच्छे से मिक्स कर दे। फिर स्वाद अनुसार नमक डाले, फिर मिक्स कर ले नमक डाल के। उसके बाद जाएगा इसमें एवरेस्ट का पनीर मसाला। दोस्तों, हमने एवरेस्ट का पनीर मसाला यूज़ किया, आप चाहे तो कोई और सा भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमने ऊपर से एक्स्ट्रा पनीर ऐड करने के लिए हम पनीर को अच्छे से अच्छे से पनीर को हम घिस लेंगे और चीज़ की तरह एकदम लग रहा है पनीर। उसके बाद हम हमारे मसाले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। उसके बाद टमाटर उसमें मटर जाएगा और अच्छे से मटर मिक्स कर लिया जाएगा। मटर मिक्स होने के बाद इसमें पनीर के पीसेस जाएंगे जो फ्राई किए थे हमने पहले। फ्राई होने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया जाएगा। उसके बाद धनिया काटी काट ली जाएगी कुछ इस प्रकार धनिया। अगर आपके पास पहले से ही धनिया हो तो आप रख सकते हैं और उसे धो के अच्छे से काट सकते हैं।
दोस्तों, अच्छे से मटर पनीर अच्छे से सब्ज़ी हो चुकी है। अब इसमें ऊपर से पनीर ऐड किया जाएगा ताकि स्वाद अच्छा आए और swadist और swadist बने और टेस्टी रहे। और उसके बाद इसमें धनिया ऐड किया जाएगा ऊपर से। देखो दोस्तों, कढ़ाई कढ़ाई में ही डेकोरेशन कर दी। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लिया जाएगा ताकि स्वाद लाजवाब हो जाए। कुछ इस प्रकार मिक्स कर लेना, कुछ इस प्रकार मिक्स कर लेना इसको। Then फिर अच्छे से मिक्स हो चुका है और हमारी सब्ज़ी लगभग बनके तैयार हो चुकी है। अब इसको अगर आपको सूखी सब्ज़ी बनानी हो तो आप सूखी बना सकते हैं, वरना इसमें पानी ऐड करके आप रस वाली सब्ज़ी भी बना सकते हैं। दोनों ही बहुत अच्छी लगती है खाने में। Then दोस्तों बन चुकी है हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी। अब निकालते हैं इसको एक अलग प्लेट में। देख सकते हैं दोस्तों, बहुत swadist है। और इसे हम चावल के साथ खा रहे हैं, आप चाहे तो रोटी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत swadist लगती है। एक बार घर पे ज़रूर बना के ट्राई करें। Like and subscribe please to Beena Poddar channel. Thank you.